Welcome our YouTube channel Gs with Ashu. दोस्तों, बीपीएससी पीटी के लिए bihar special सेट नंबर सत्रह लगाते हैं, जिसमें हंड्रेड प्लस क्वेश्चन शामिल किया गया है। जो लोग सीडीपीओ bihar si मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो वो लोग भी सेट लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से bihar के जिलों का कौन सा समूह जनसंख्या का सही अवरोही क्रम दर्शाता है? आपको घटते क्रम में बताना है। तो दोस्तों जनसंख्या का सही अवरोही क्रम हो जाएगा, पहले होगा पटना, फिर उसके बाद पूर्वी चंपारण और फिर इसके बाद मुजफ्फरपुर और उसके बाद मधुबनी। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों bihar में सूर्य मंदिर स्थित है देव में। अगला प्रश्न देखते हैं, जनसंख्या की दृष्टि से भारत में bihar का क्रम कौन सा है? तो दोस्तों जनसंख्या की दृष्टि से भारत में bihar का क्रम है तृतीय क्रम। अगला प्रश्न देखते हैं, मिथिला रामायण लिखने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो दोस्तों मिथिला रामायण लिखने का श्रेय दिया जाता है चंद्रा झा को। अगला प्रश्न देखते हैं, भोजपुरी का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? तो दोस्तों भोजपुरी का शेक्सपियर कहा जाता है भिखारी ठाकुर को। अगला प्रश्न देखते हैं, झारखंड bihar से कब पृथक हुआ था? तो दोस्तों झारखंड bihar से पृथक हुआ था 15 नवंबर 2000 में। अगला प्रश्न देखते हैं, 2001-2011 के दौरान bihar की जनसंख्या वृद्धि दर क्या रही? तो दोस्तों 2001-2011 के दौरान bihar की जनसंख्या वृद्धि दर रही थी 25.4 प्रतिशत। अगला प्रश्न देखते हैं, क्षेत्रफल की दृष्टि से bihar का सबसे छोटा जिला कौन सा है?
तो दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से bihar का सबसे छोटा जिला है शिवहर। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में प्रमंडलों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों, bihar में प्रमंडलों की संख्या है नौ। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar का न्यूनतम अनुसूचित जाति वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों, bihar का न्यूनतम अनुसूचित जाति वाला जिला है किशनगंज। अगला प्रश्न देखते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार bihar का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो दोस्तों, bihar का जनसंख्या घनत्व है ग्यारह सौ छः। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar की सीमा रेखा कितने राज्यों को स्पर्श करती है? तो दोस्तों, bihar की सीमा रेखा तीन राज्यों को स्पर्श करती है। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में जिलों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों, bihar में जिलों की संख्या है अड़तीस। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य का राजकीय पक्षी गौरैया है? तो दोस्तों, bihar राज्य का राजकीय पक्षी गौरैया है। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar कोकिला किसे कहा जाता है? तो दोस्तों, bihar कोकिला कहा जाता है शारदा सिन्हा को। अगला प्रश्न देखते हैं, संत सरफुद्दीन यहिया मनेरी का मकबरा किस जिले में है? तो दोस्तों, संत सरफुद्दीन यहिया मनेरी का मकबरा पटना जिले में है। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में प्रखंडों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों, bihar में प्रखंडों की संख्या है पाँच सौ चौंतीस। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों, bihar में सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला है रोहतास जिला। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों, bihar में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला है शिवहर। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है?
तो दोस्तों bihar में विश्वविद्यालयों की संख्या है तेरह। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar राज्य कब अस्तित्व में आया था? तो दोस्तों bihar राज्य अस्तित्व में आया था एक अप्रैल 1912 में। अगला प्रश्न देखते हैं, दरियापंथी संप्रदाय क्या था? तो दोस्तों दरियापंथी संप्रदाय था एक संश्लेषित धार्मिक विचारधारा। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में अनुमंडलों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों bihar में अनुमंडलों की संख्या है 101। अगला प्रश्न देखते हैं, साक्षरता की दृष्टि से भारत के राज्यों में bihar का क्रम कौन सा है? तो दोस्तों साक्षरता की दृष्टि से भारत के राज्यों में bihar का क्रम है अट्ठाईसवां क्रम। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, bihar में महानगरों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों bihar में महानगरों की संख्या है एक। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जयप्रकाश नारायण की मृत्यु हुई थी। तो दोस्तों जयप्रकाश नारायण की मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ उनासी में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, bihar का वह प्रथम व्यक्ति जिन्हें मरणोपरांत अशोक चक्र से पुरस्कृत किया गया था। तो दोस्तों bihar का वह प्रथम व्यक्ति था रणधीर वर्मा जी, जिन्हें मरणोपरांत अशोक चक्र से पुरस्कृत किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar का सबसे लंबा रेल पुल किस नदी पर है? तो दोस्तों bihar का सबसे लंबा रेल पुल है सोन नदी पर। अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व का प्रथम योग विश्वविद्यालय bihar में निम्नांकित में से कहाँ अवस्थित है? तो दोस्तों विश्व का प्रथम योग विश्वविद्यालय bihar के मुंगेर जिले में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, थावे तीर्थ स्थल किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों थावे तीर्थ स्थल गोपालगंज जिले में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, सोनपुर का पशु मेला किस जिले में लगता है?
तो दोस्तों, सोनपुर का पशु मेला सारण जिले में लगता है। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar के किस जिले को गंगा नदी का प्रवेश द्वार माना जाता है? तो दोस्तों, bihar के बक्सर जिले को गंगा नदी का प्रवेश द्वार माना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar का गांधी नाम से निम्नांकित में से कौन प्रसिद्ध है? तो दोस्तों, bihar का गांधी नाम से प्रसिद्ध है मजरुल हक। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar की किस नदी को अपवित्र नदी माना जाता है? तो दोस्तों, bihar का कोसी नदी को अपवित्र नदी माना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar के किस जिले में लिंगानुपात सर्वाधिक है? तो दोस्तों, bihar के गोपालगंज जिले में लिंगानुपात सर्वाधिक है। अगला प्रश्न देखते हैं, आलू शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, आलू शोध संस्थान अवस्थित है पटना जिले में। अगला प्रश्न देखते हैं, चाय की खेती bihar के किस जिले में होती है? तो दोस्तों, चाय की खेती bihar के किशनगंज जिले में होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar के किस जिले में सर्वप्रथम दूरदर्शन केंद्र स्थापित हुआ था? तो दोस्तों, bihar के मुजफ्फरपुर जिले में सर्वप्रथम दूरदर्शन केंद्र स्थापित हुआ था और यह स्थापित हुआ था 1978 में। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रीय लीची शोध संस्थान कहाँ है? तो दोस्तों, राष्ट्रीय लीची शोध संस्थान है मुजफ्फरपुर में। अगला प्रश्न देखते हैं, अब्दुल बारी रेल पुल bihar के किस नदी पर अवस्थित है? तो दोस्तों, अब्दुल बारी रेलवे पुल bihar के सोन नदी पर अवस्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नांकित में से कौन सा bihar का लोक नृत्य है? तो दोस्तों, bihar का लोक नृत्य है डोमकच। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar का सर्वाधिक लोकप्रियता किस सिलसिले या सूफी संप्रदाय को मिली थी? तो दोस्तों, bihar में सर्वाधिक लोकप्रियता फिरदौसी संप्रदाय को मिली थी। अगला प्रश्न देखते हैं, दरियापंथी संप्रदाय के संस्थापक दरिया साहेब का जन्म हुआ था। तो दोस्तों, दरिया साहब का जन्म हुआ था भोजपुर जिला में। अगला प्रश्न देखते हैं, सिख गुरुओं में सर्वप्रथम Bihar का भ्रमण किया था। तो दोस्तों, सिख गुरुओं में सर्वप्रथम Bihar का भ्रमण किया था गुरु नानक देव ने। अगला प्रश्न देखते हैं, सिख धर्म के दसवें गुरु श्री गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों, गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ था पटना सिटी में। अगला प्रश्न देखते हैं, मधुबनी कला किस क्षेत्र से संबंध है? तो दोस्तों, मधुबनी कला संबंधित है मिथिलांचल से। अगला प्रश्न देखते हैं, Bihar का प्रमुख त्यौहार क्या है? तो दोस्तों, Bihar का प्रमुख त्यौहार है छठ पूजा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, Bihar में ईसाइयों का पहला चर्च कहाँ बना था? तो दोस्तों, Bihar में ईसाइयों का पहला चर्च बना था पटना सिटी में। अगला प्रश्न देखते हैं, नालंदा विश्वविद्यालय के आचार्य थे। तो दोस्तों, नालंदा विश्वविद्यालय के आचार्य थे दिगनाथ तथा शीलभद्र। ऑप्शन सी हो जाएगा सही, उपरोक्त ए और बी दोनों। अगला प्रश्न देखते हैं, भोजपुरी भाषा की विश्व प्रसिद्ध कृति विदेशिया के रचनाकार कौन हैं? तो दोस्तों, विदेशिया के रचनाकार हैं भिखारी ठाकुर। अगला प्रश्न देखते हैं, भोजपुर का जन कवि किसे कहा जाता है? तो दोस्तों, भोजपुर का जन कवि कहा जाता है भिखारी ठाकुर को। अगला प्रश्न देखते हैं, Bihar का पहला अंग्रेजी अखबार कौन था? तो दोस्तों, Bihar का पहला अंग्रेजी अखबार था दी Bihar हेराल्ड। अगला प्रश्न देखते हैं, नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा का माध्यम था। तो दोस्तों, नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा का माध्यम था पाली भाषा। अगला प्रश्न देखते हैं, पटना कलम संबंधित है। तो दोस्तों, पटना कलम संबंधित है चित्रकला से। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पटना कलम के प्रथम महत्वपूर्ण चित्रकार कौन थे? तो दोस्तों पटना कलम के प्रथम महत्वपूर्ण चित्रकार थे सेवक राम। अगला प्रश्न देखते हैं, पटना कलम शैली से संबंधित चित्रकार कौन है? तो दोस्तों पटना कलम से संबंधित चित्रकार हैं हुलास लाल, जयराम दास तथा शिवदयाल एवं ईश्वरी प्रसाद। ऑप्शन डी हो जाएगा सही, उपयोग सभी। अगला प्रश्न देखते हैं, पटना कलम चित्रकला शैली संबंधित है। तो दोस्तों पटना कलम चित्रकला शैली संबंधित है परवर्ती मुगल काल से। अगला प्रश्न देखते हैं, मधुबनी चित्रकला का संबंध किस राज्य से है? तो दोस्तों मधुबनी चित्रकला का संबंध है Bihar राज्य से। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मधुबनी चित्रकला के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी सही है। यह लोक कला है, इसमें महिलाओं को ही पूर्ण भूमिका रही है। यह चित्र दो प्रकार के होते हैं, भित्ति चित्र और अरिपन। अगला प्रश्न देखते हैं, Bihar में हिंदी साहित्य सम्मेलन की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों Bihar में हिंदी साहित्य सम्मेलन की स्थापना हुई थी वर्ष 1919 में। अगला प्रश्न देखते हैं, Bihar रिसर्च सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों Bihar रिसर्च सोसाइटी की स्थापना हुई थी 1915 में। अगला प्रश्न देखते हैं, मधुश्रावणी पर्व विशेष रूप से मनाया जाता है। तो दोस्तों मधुश्रावणी पर्व विशेष रूप से मनाया जाता है मिथिलांचल में। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, सौराठ सभा मेला कहाँ आयोजित होता है? तो दोस्तों सौराठ सभा मेला आयोजित होता है मिथिलांचल में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हरिहर क्षेत्र का मेला या सोनपुर का मेला आयोजित किया जाता है। तो दोस्तों हरिहर क्षेत्र का मेला या सोनपुर का मेला आयोजित किया जाता है गंगा गंडक के संगम पर। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पटना सिटी में स्थित पादरी की हवेली और बांकीपुर चर्च प्रतिनिधित्व करती है। तो दोस्तों, पटना सिटी में स्थित पादरी की हवेली और बांकीपुर चर्च प्रतिनिधित्व करती है गौथिक शैली का। अगला प्रश्न देखते हैं, पारसी शहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का जन्म हुआ था डुमरा बक्सर में। अगला प्रश्न देखते हैं, मंजूषा चित्रशैली किस क्षेत्र में लोकप्रिय थी? तो दोस्तों, मंजूषा चित्रशैली अंग क्षेत्र में लोकप्रिय थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, विदेशिया किस राज्य का लोक नृत्य है? तो दोस्तों, विदेशिया लोक नृत्य है बिहार राज्य का। अगला प्रश्न देखते हैं, पटना संग्रहालय की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों, पटना संग्रहालय की स्थापना हुई थी 1919 में। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार के किस विद्वान को मैथिल कोकिल कहा जाता है? तो दोस्तों, मैथिल कोकिल कहा जाता है विद्यापति को। अगला प्रश्न देखते हैं, पटना में स्थित विश्व प्रसिद्ध खुदा बख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों, खुदा बख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी की स्थापना वर्ष अठारह सौ इक्यानवे में की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, अशोक के सी स्तंभ स्थित है। तो दोस्तों, अशोक के सी स्तंभ स्थित है वैशाली में। अगला प्रश्न देखते हैं, हिंदुओं का पवित्र तीर्थ स्थल विष्णुपद मंदिर स्थित है। तो दोस्तों, विष्णुपद मंदिर स्थित है गया में। अगला प्रश्न देखते हैं, नालंदा विश्वविद्यालय की सर्वप्रथम पहचान की थी। तो दोस्तों, नालंदा विश्वविद्यालय की सर्वप्रथम पहचान की थी अलेक्जेंडर कनिंघम ने। अगला प्रश्न देखते हैं, थावे का तीर्थ स्थल कहाँ स्थित है?
तो दोस्तों, थावे का तीर्थ स्थल स्थित है गोपालगंज में। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar राज्य में खेल कूद को प्रोत्साहित करने का श्रेय दिया जाता है। तो दोस्तों, bihar राज्य में खेल कूद को प्रोत्साहित करने का श्रेय दिया जाता है मोइनुल हक को। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में सबसे पुराना चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ है? तो दोस्तों, bihar में सबसे पुराना चिकित्सा महाविद्यालय है पटना मेडिकल कॉलेज पटना में। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar राज्य में शिक्षा दिवस का आयोजन कब किया जाता है? तो दोस्तों, bihar राज्य में शिक्षा दिवस का आयोजन किया जाता है ग्यारह नवंबर को। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar राष्ट्रभाषा परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो दोस्तों, bihar राष्ट्रभाषा परिषद की स्थापना 1950 में की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में बच्चों को शिक्षा के मुख्य धारा से जोड़ने हेतु किस अभियान की शुरुआत की गई है? तो दोस्तों, वह अभियान का नाम है संकल्प। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मुस्लिम अल्पसंख्यक समुदाय की लड़कियों को व्यावसायिक परीक्षण देने के उद्देश्य से कौन सी योजना की शुरुआत की गई है? तो दोस्तों, वह योजना का नाम है हुनर। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar सरकार ने त्रिस्तरीय पंचायतों के लिए अधिकार एवं कर्तव्य एक संकल्प का प्रकाशन किस वर्ष किया था? तो दोस्तों, संकल्प का प्रकाशन किया गया था वर्ष 2001 में। अगला प्रश्न देखते हैं, पटना नगर निगम की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो दोस्तों, पटना नगर निगम की स्थापना उन्नीस सौ बावन में की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में दूरदर्शन का पहला केंद्र कब और कहां स्थापित किया गया था? तो दोस्तों, bihar में दूरदर्शन का पहला केंद्र मुजफ्फरपुर में और 1978 में स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में माल यानी कि गुड्स डब्बा बनाने का कारखाना कहाँ है?
तो दोस्तों, Bihar में डब्बा बनाने का कारखाना है मुजफ्फरपुर में। अगला प्रश्न देखते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार Bihar की जनसंख्या कितनी है? तो दोस्तों, 2011 की जनगणना के अनुसार Bihar की जनसंख्या है दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, Bihar में साक्षरता की दर क्या है? तो दोस्तों, Bihar में साक्षरता की दर है इकसठ पॉइंट आठ परसेंट। अगला प्रश्न देखते हैं, Bihar शिक्षा परियोजना मुख्य रूप से किससे संबंधित है? तो दोस्तों, Bihar शिक्षा परियोजना मुख्य रूप से संबंधित है प्राथमिक शिक्षा एवं प्रौढ़ साक्षरता से। अगला प्रश्न देखते हैं, किस अभिनेता को बिहारी बाबू कहते हैं? तो दोस्तों, बिहारी बाबू कहते हैं शत्रुघ्न सिन्हा को। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, चरवाहा विश्वविद्यालय कार्यक्रम Bihar के किस मुख्यमंत्री ने शुरू किया था? तो दोस्तों, चरवाहा विश्वविद्यालय कार्यक्रम Bihar के लालू प्रसाद ने शुरू किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, सन 2011 की जनगणना के अनुसार Bihar की जनसंख्या भारत की जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? तो दोस्तों, सन 2011 की जनगणना के अनुसार Bihar की जनसंख्या भारत की जनसंख्या का लगभग 8.6 परसेंट है। अगला प्रश्न देखते हैं, सन 2011 की जनगणना के अनुसार Bihar का लिंगानुपात कितना है? तो दोस्तों, सन 2011 की जनगणना के अनुसार Bihar का लिंगानुपात है 918। अगला प्रश्न देखते हैं, Bihar की द्वितीय राजभाषा कौन सी है? तो दोस्तों, Bihar की द्वितीय राजभाषा है उर्दू। अगला प्रश्न देखते हैं, जातिवाद पर आधारित आतंकवादी सेना किस राज्य की उपज है?
तो दोस्तों, जातिवाद पर आधारित आतंकवादी सेना bihar राज्य की उपज है। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहारी अखबार के संपादक कौन थे? तो दोस्तों, बिहारी अखबार के संपादक थे बाबू महेश्वरी प्रसाद। अगला प्रश्न देखते हैं, स्वराज कथा नामक पत्रिका का संपादन किसने किया था? तो दोस्तों, स्वराज कथा नामक पत्रिका का संपादन किया था बाल मुकुंद वाजपेयी ने। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों, बिहार स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस की स्थापना 1906 में की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, मदरलैंड नामक समाचार पत्र का निर्देशन किसने किया था? तो दोस्तों, मदरलैंड नामक समाचार पत्र का निर्देशन किया था सरला देवी ने। अगला प्रश्न देखते हैं, कौमी सेवक दल का मुख्यालय कहाँ था? तो दोस्तों, कौमी सेवक दल का मुख्यालय था मुजफ्फरपुर में। अगला प्रश्न देखते हैं, इंकलाबी सिपाही दल किसने बनाया था? तो दोस्तों, इंकलाबी सिपाही दल बनाया था सहदेव प्रसाद ने। अगला प्रश्न देखते हैं, श्रमिक संघ की स्थापना 1925 में कहाँ हुई थी? तो दोस्तों, श्रमिक संघ की स्थापना 1925 में की गई थी पटना जिले में। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में राजकीय पशु एवं पक्षी का दर्जा 17 अप्रैल 2013 को क्रमशः किसे दिया गया है? तो दोस्तों, bihar में राजकीय पशु बैल तथा पक्षी गोरैया को 17 अप्रैल 2013 को दर्जा दिया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, एकीकृत bihar का कौन सा शहर झारखंड की राजधानी बना है? तो दोस्तों, झारखंड की राजधानी बना है रांची। अगला प्रश्न देखते हैं, जनगणना 2011 के अनुसार bihar में सर्वाधिक लिंगानुपात वाले प्रथम चार जिले कौन से हैं?
तो दोस्तों, जनगणना 2011 के अनुसार bihar में सर्वाधिक लिंगानुपात वाले प्रथम चार जिले हैं गोपालगंज, फिर सिवान, फिर सारण, फिर किशनगंज। अगला प्रश्न देखते हैं, न्यूनतम साक्षरता वाले प्रदेश कौन है? तो दोस्तों, न्यूनतम साक्षरता वाले प्रदेश हैं bihar. अगला प्रश्न देखते हैं, उर्दू को दूसरी राजभाषा का दर्जा देने वाला देश का पहला राज्य कौन है? तो दोस्तों, उर्दू को दूसरी राजभाषा दर्जा देने वाला देश का पहला राज्य है bihar. अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में उर्दू को दूसरी राजभाषा का दर्जा कब दिया गया था? तो दोस्तों, bihar में उर्दू को दूसरी राजभाषा का दर्जा दिया गया था वर्ष 1980 में। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में चर्चित गंगा जल की घटना किस जिले से संबंधित है? तो दोस्तों, गंगा जल की घटना संबंधित है भागलपुर जिले से। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar में बहुचर्चित गंगा जल की घटना घटी थी। तो दोस्तों, bihar में बहुचर्चित गंगा जल की घटना घटी थी वर्ष 1980 में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, bihar के बोधगया में स्थित महाबोधि मंदिर विश्व विरासत घोषित किया गया था। तो दोस्तों, bihar में बोधगया में स्थित महाबोधि मंदिर विश्व विरासत घोषित किया गया था 2002 में। अगला प्रश्न देखते हैं, bihar का अड़तीसवां जिला अरवल कब अस्तित्व में आया था? तो दोस्तों, bihar का अड़तीसवां जिला अरवल अस्तित्व में आया था 2001 में। अगला प्रश्न देखते हैं, संजय गांधी जैविक उद्यान bihar के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों, संजय गांधी जैविक उद्यान bihar के पटना जिले में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नांकित में कौन bihar के प्रमुख लोक नाट्य है? तो दोस्तों, bihar के प्रमुख लोक नाट्य है विदेशिया, सामा चकेवा तथा जाट जाटिन। उपयुक्त सभी सही हो जाएगा। अगला और अंतिम प्रश्न देखते हैं, bihar के औरंगाबाद जिले का गठन कब हुआ था? तो दोस्तों, bihar के औरंगाबाद जिले का गठन हुआ था वर्ष 1973 में। Thank you.